biology साइंस का वह ब्रांच जिसके अंतर्गत हम जीवधारियों का जीवन के बारे में अध्ययन करते हैं, उसे ही हम biology कहते हैं। biology दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, बायो और लॉजी। बायो का अर्थ होता है जीवन और लॉजी का अर्थ होता है अध्ययन। अर्थात जीवन के अध्ययन को करने को ही हम लोग क्या कहते हैं, biology कहते हैं। biology का जनक अर्थात फादर ऑफ biology अरस्तु को कहा जाता है। फादर ऑफ biology अरस्तु को कहा जाता है। एग्जाम में समय पूछते रहता है कि फादर ऑफ biology किसको कहा जाता है, तो अरस्तु को कहा जाता है। biology को अध्ययन के दृष्टिकोण से इसे दो भागों में बांटा गया है। आइए चलिए हम इसको हम दो भागों में बांटते हैं। यह हमारा biology है, इसको दो भागों में बांटा गया है। एक हमारा है जूलॉजी और दूसरा हमारा है बोटनी। जूलॉजी का भी जनक अरस्तु है और बोटनी का जनक के बारे में पूछते हैं तो इसका ये है थियोफ्रेस्टस है। तो कहीं एग्जाम में यह पूछ दे कि बताइए बोटनी का जनक किसे कहा जाता है, तो थियोफ्रेस्टस को जो है बोटनी का जनक कहा जाता है, जबकि जूलॉजी का जनक अरस्तु को ही कहा जाएगा। और सिर्फ यह पूछे कि biology का जनक अर्थात फादर ऑफ biology किसको कहा जाता है, तो यह हमारा अरस्तु हो जाएगा। हम जूलॉजी में जीव जंतु के बारे में हम पढ़ते हैं और बोटनी में पादप के बारे में पढ़ते हैं, अर्थात पेड़ पौधे के बारे में हमको इसमें पढ़ना रहता है, पादप के बारे में। और यह भी कह सकते हैं पादप जो है नॉन मूवमेंट करने वाला होता है, अर्थात यह स्थान परिवर्तन नहीं करता है, जबकि जीव जंतु यह है स्थान परिवर्तित करता है। तो जूलॉजी में हम जो है स्थान जो परिवर्तित करता है जीवधारी उसके बारे में पढ़ना है, और बोटनी में हमको वैसे जीवधारी के बारे में पढ़ना है जो अपना स्थान जो है परिवर्तन नहीं करता है। तो आइए चलिए हम सबसे पहले हम जूलॉजी की हम शुरुआत करते हैं। जूलॉजी का पहला चैप्टर हम शुरुआत कर रहे हैं। इसे पहला चैप्टर है जिसका नाम है cell, जिसको हम लोग हिंदी में कोशिका कहते हैं। हिंदी में क्या कहते हैं इसको? कोशिका कहते हैं। कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी कहलाता है। कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी कहलाता है। साइटोलॉजी में हम जो है cell के बारे में हम अध्ययन करते हैं। कोशिका जीव जगत का जो है एक छोटा सा इकाई है। कोशिका से ही हर एक जो है जीव जगत का शरीर बना हुआ है। अर्थात हम जस्ट एक एग्जाम्पल रूप में बताएं, जैसे देखिए मेरा ये रूम है, ठीक है, ये मेरा घर है। घर किससे बना है? ये ईंट से क्या हुआ है, दीवार बना है। जस्ट एग्जाम्पल देखिए, जैसे ईंट, पहले हम ईंट लिए, ईंट से हमारा क्या बना, ये हमारा दीवार बना। दीवार से फिर क्या बना मेरा, ये मेरा कमरा बना। फिर कमरा से क्या बना, मेरा घर बना। अर्थात इस घर का जो है छोटा यूनिट क्या हुआ, ईंट। उसी तरह से कोशिका, जिसको हम लोग cell कहते हैं, कोशिका cell, cell से क्या बनता है, उत्तक, जिसको हम लोग टिश्यू कहते हैं इंग्लिश में। इससे फिर क्या बनता है, अंग बनता है, जिसको हम लोग ऑर्गन कहते हैं। और अंग के बाद क्या बनता है हमारा, ये शरीर बनता है, बॉडी बनता है। अर्थात देखिए ये मानव शरीर का जो होता है सबसे छोटी इकाई होती है कोशिका, ठीक है। कोशिका का जो है खोज सर्वप्रथम सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में अंग्रेजी एक वैज्ञानिक है जिनका नाम है रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक ने जो है सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में कौन किए हैं, रॉबर्ट हुक नामक ये वैज्ञानिक है, इन्होंने कोशिका की खोज किया था। और इन्होंने जो कोशिका की खोज किया था वह मृत कोशिका खोजा था, मृत कोशिका खोजा था, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, रॉबर्ट हुक जो कोशिका खोजे हैं वो कौन सा कोशिका खोजे हैं, मृत कोशिका खोजे हैं। फिर जीवित कोशिका के बात आता है तो लीवन हॉक नामक के वैज्ञानिक है, इन्होंने जीवित कोशिका की खोज किए हैं, जीवित कोशिका की खोज किए हैं। तो अब देखिए एग्जाम के बेसिस से यह प्रश्न बनते रहता है कि बताइए कोशिका की खोज सर्वप्रथम किसने किया है, तो रॉबर्ट हुक ने जो है कोशिका की खोज सर्वप्रथम किया है सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। वह कौन सी कोशिका खोजा है, तो वह एक मृत कोशिका खोजा है। ध्यान देने के लिए ये ट्रिक है, रॉबर्ट हुक, हुक से निकाला कोशिका को, मार दिया, इसलिए यह मृत कोशिका। और जब हमको पूछे जीवित कोशिका कौन खोजा है, तो यह लीवन हॉक खोजे हैं। स्लाइडेन, स्लाइडेन एवं स्वान ने मिलकर जो है कोशिका सिद्धांत दिया है, कोशिका सिद्धांत दिया है।
अर्थात कोशिका काम कैसे करता है इसके बारे में जानकारी हमको कौन दिया है? ये दिए हैं स्लाइडेन एवं श्वान ने दिए हैं। अब आइए हम आगे हम चर्चा करते हैं कि किसका कोशिका जो होता है सबसे बड़ा होता है और किसकी कोशिका जो होता है सबसे छोटा होता है। तो देखिए, जब हम बात करते हैं सबसे छोटा कोशिका, सबसे छोटा कोशिका, तो यह होता है माइको प्लाज्मा का जो कोशिका होता है सबसे छोटा कोशिका होता है। और हम जब बात करते हैं सबसे बड़ा कोशिका, तो यह होता है शुतुरमुर्ग के जो अंडा होता है, शुतुरमुर्ग के अंडा का जो कोशिका होता है वह सबसे बड़ा होता है। और जब हम मानव में बात करते हैं, आइए हम मानव के बारे में जान लेते हैं। मानव के बारे में हम बात करते हैं तो मानव में देखिए सबसे छोटा, देखिए मानव में जो होता है सबसे छोटा का कोशिका पाया जाता है, यह शुक्राणु में पाया जाता है। इसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं स्पर्म कहते हैं, ठीक है। और बड़ा कोशिका पाया जाता है अंडाणु में, यह जिसको हम लोग ओवम कहते हैं। और बात जब आता है लंबी कोशिका का, तो यह पाया जाता है ब्रेन में, अर्थात न्यूरॉन की जो कोशिका होता है सबसे लंबी कोशिका होता है। इसकी लंबाई की बात करते हैं तो लगभग वन मीटर की होता है। सबसे छोटा कोशिका जो होता है किसका होता है? माइकोप्लाज्मा का होता है। यदि हमको यह पूछते एग्जाम में सबसे छोटा कोशिका किसका होता है, तो यह माइकोप्लाज्मा का होता है। और सबसे बड़ी कोशिका किसका होता है, तो यह शुतुरमुर्ग के अंडा का होता है। शुतुरमुर्ग के अंडा छोटा जो तरबूज होता है ना, उस आकार के होता है। यदि हम अनुमानित बताएं तो मुर्गी का जो है पंद्रह सोलह अंडा ले लीजिएगा, उसके जो है आयतन के बराबर एक अंडा होता है, शुतुरमुर्ग के अंडा होता है। और जब हम बात करते हैं मानव में, तब क्वेश्चन पूछ देता है कि मानव का जो होता है सबसे छोटी कोशिका किसका होता है, तो देखिए शुक्राणु का होता है। ऐसे शुक्राणु किसमें पाया जाता है? पुरुष में पाया जाता है। तो कई एग्जाम में यह प्रश्न बना दे कि बताइए सबसे छोटी कोशिका जो है किसमें पाया जाएगा, स्त्री या पुरुष में? तो किसमें पाया जाएगा? पुरुष में, क्योंकि ये जो शुक्राणु स्पर्म जो है पुरुष तरफ से ही बनता है। और सबसे बड़ा अंडाणु में पाया जाता है, यह फीमेल में पाया जाता है। और जब लंबा की बात करता है तो यह पाया जाता है ब्रेन में, न्यूरॉन में पाया जाता है। इसकी लंबाई जो होता है एक मीटर होता है। कभी गौर किए हैं कि जब हम लोग का कभी जब हाथ कट जाता है या किसी भी अंग में कोई कहीं पर कट जाता है तो वहाँ से मांस हट जाता है, तो थोड़ा दिनों के बाद देखते हैं वहाँ पर जो गड्ढा रहता है वो धीरे धीरे भर जाता है। वह कैसे भर जाता है इस बार कभी सोचे हैं?
तो यह जो प्रक्रिया होता है इसी को हम लोग कहते हैं कोशिका का पुनः निर्माण होना। आइए हम उसके बारे में जानते हैं कि हमारे शरीर में जो होता है कोशिका का पुनः निर्माण सबसे तेज में कहाँ होता है और कहाँ पर जो होता है शरीर में कोशिका का पुनः निर्माण नहीं होता है यदि एक बार खत्म हो जाए तो। देखिए हम बात करते हैं पुनः निर्माण के बारे में। देखिए सबसे तेज बात करते हैं, सबसे तेज हमारे कोशिका शरीर में जो पुनः बनता है तो यह हमारा लीवर में बनता है, जिसको हम लोग यकृत कहते हैं। देखिएगा जब व्यक्ति को मान के चलिए लीवर में प्रॉब्लम आ जाता है, जब वो अल्ट्रासाउंड डॉक्टर से कराते हैं, मान के चलिए जब फैटी जो लीवर कहता है डॉक्टर साहब आपका फैटी लीवर हो गया है, तब कहता है कि आप जो है ना नॉर्मल खाना से खाइए ठीक हो जाइएगा। तो क्या है हमारी जो प्रकृति, ये लीवर हमारे शरीर के दाहिने तरफ में पाया जाता है। ध्यान रखिएगा हमारे शरीर के जो है दाहिने तरफ में जो है लीवर पाया जाता है। प्रकृति ने जो है लीवर को ऐसा अंग बना के दिया है कि यह बहुत रफ्तार से जो होता है ना अपने आप को रिकवरी कर लेता है। यदि ये लीवर डैमेज भी होता है तो पुनः वो निर्माण खुद कर लेता है। तो एग्जाम में यह पूछते रहता है कि मानव शरीर में जो होता है सबसे ज़्यादा कोशिका का निर्माण तेज में कहाँ होता है, तो लीवर में होता है। और कहाँ पर नहीं होता है कोशिका का पुनः निर्माण, तो यह हमारा ब्रेन में नहीं होता है कोशिका का पुनः निर्माण। इसीलिए अगर आपका शरीर के किसी भी अंग में जो है कहीं पर कट जाए, कोशिका डिस्टर्ब हो जाता है, खराब हो जाता है, तो फिर वहाँ पर बन जाता है। जब आपकी ब्रेन की कोशिका एक बार में नष्ट हो गया, जब चोट लगा और वहाँ की कोशिका यदि नष्ट हो गया तो फिर दोबारा वहाँ पर कोशिका नहीं बनता है। इसलिए कहा जाता है यदि आप बाइक सब चलाते हैं तो अपने सर को बचाइए हेलमेट लगा के, क्योंकि ये आपका सर का कोशिका जो है एक ही बार में यदि निर्माण होता है और यदि वो फिर से डिस्टर्ब हो गया, यदि वो बर्बाद हो गया, तो फिर दोबारा सर का कोशिका ये जो है फिर से नहीं बनता है। तो ये था दोस्तों कौन नहीं बनता है, तो ब्रेन का कोशिका जो होता है फिर से दोबारा नहीं बनता है। और सबसे फास्ट कहाँ बनता है, तो ये हमारा यकृत लीवर में सबसे फास्ट हमारा कोशिका बनता है। तो अब चलिए आगे हम कोशिका के हम हम अंग के बारे में हम पढ़ते हैं। इसके आगे के हम जो कौन कौन सा पार्ट है उसके बारे में हम पढ़ते हैं। देखिए कोशिका का पहला अंग है माइटोकॉन्ड्रिया। देखिए हमारे ये कोशिका इस तरह से रहता है और इसके भीतर में बहुत सारा इसका अंग पाया जाता है। उसमें एक ये अंग है माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, कोशिका का आकार बहुत छोटा होता है, जैसे हम कहें सरसों के दाना के आकार का होता है। देखिए माइटोकॉन्ड्रिया इस भीतर में पाया जाता है। जब हम माइटोकॉन्ड्रिया को हम सूक्ष्मदर्शी से देखते हैं तो ये कुछ इस प्रकार का उसके अंदर एक संरचना पाया जाता है।
ये जो हम फिगर बना रहे हैं माइटोकॉन्ड्रिया का फिगर है। इसको हम लोग कहते हैं, इसका नाम है संरचना जो पाया जाता है इसको क्रिस्टी कहा जाता है, इसको क्रिस्टी कहा जाता है। आप जो नोट्स बनाना चाहते हैं तो साथ-साथ लिखिएगा ही। देखिए माइटोकॉन्ड्रिया का बात आता है, खोज किसने किया है, तो इसका खोज अल्टमैन ने किया है, अल्टमैन। और नामांकन की बात आता है, नामांकन, इसका नामांकन जो है बेंडा ने किया है। देखिए खोज और नामांकन में अंतर क्या है समझिए। बहुत सारे स्टूडेंट फंस जाते रहता है, एग्जाम में पूछ देते रहता है कि बोलिए माइटोकॉन्ड्रिया खोज किसने किया है, इसका नामकरण किसने किया, सब कन्फ्यूजन हो जाता है। देखिए खोज, जैसे आप एग्जाम्पल रूप में बता रहे हैं, जैसे कोई बच्चा जन्म लेता है तो उसको जन्म कौन देता है, माता देता है, तो क्या हुआ, हम इसको खोज कह सकते हैं, ठीक है। जबकि नामांकन फैमिली के कोई मेंबर भी कर सकता है कि नहीं, नाम देता है मोहन सोहन, जो नाम हो सो दे देता है, है कि नहीं। तो खोज और नामांकन में यही अंतर होता है। माइटोकॉन्ड्रिया का जो है खोज अल्टमैन ने किया है, जबकि इसका नामांकन जो है बेंडा ने किया है, ठीक है। देखिए माइटोकॉन्ड्रिया के भीतर में एक ऐसे संरचना पाया जाता है जिसका नाम है क्रिस्टी पाया जाता है, क्रिस्टी कहा जाता है। देखिए माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर यहाँ पर जो होता है ऑक्सीशोषण होता है। ऑक्सीशोषण का अर्थ यह होता है यहाँ पर ऑक्सीजन की उपस्थिति में यहाँ पर शोषण होता है, अर्थात हमारे शरीर के फेफड़ा से जो होता है यहाँ पर ऑक्सीजन आता है और तब यहाँ पर ये शोषण होता है, ठीक है। यहाँ पर एक साइकिल चलता है जिसका नाम होता है क्रेब्स साइकिल। क्रेब्स साइकिल यहाँ पर चलता है, क्रेब्स साइकिल यहाँ पर चलता है। क्रेब्स साइकिल्स में होता क्या है कि एटीपी, एटीपी 38 प्रकार के एटीपी रहता है यहाँ पर, 38 प्रकार के एटीपी। एटीपी का फुल फॉर्म होता है ऐसे, इसका एमिनो साइनो ट्राइफॉस्फेट। एटीपी जो होता है टूटता है ग्लूकोज में, ग्लूकोज में, फिर यह ग्लूकोज जो होता है ऊर्जा में टूट जाता है। तो यह जो क्रेब्स साइकिल चलता है यहाँ पर, इसी के वजह से एटीपी ग्लूकोज में टूटता है और यह ग्लूकोज जो होता है ऊर्जा में टूटता है, और यहीं पर जो होता है ऊर्जा का निर्माण जो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। इसीलिए माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का जो पावर हाउस कहा जाता है, पावर हाउस या ऊर्जा गृह कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। देखिए यहाँ पर कौन सा साइकिल चलता है? क्रेब्स साइकिल चलता है। क्रेब्स साइकिल में क्या होता है? एटीपी ग्लूकोज में बदलता है, ग्लूकोज फिर क्या है? ऊर्जा में बदलता है। एक बात जानते हैं, एक ग्लूकोज जो होता है टूटता है तो 4.2 केजी कैलोरी बनाता है, एनर्जी बनाता है। वन ग्लूकोज टूटता है तो 4.2 कैलोरी जो होता है केजी कैलोरी एनर्जी बनाता है। मानव का जो होता है भर दिन में काम करने के लिए औसतन बताया गया है 2500 कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होता है। 2500 कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। माइटोकॉन्ड्रिया के में जो है एक द्रव पाया जाता है जिसका नाम मैट्रिक्स है। मैट्रिक्स यह क्या है? एक द्रव लिक्विड पाया जाता है माइटोकॉन्ड्रिया के भीतर में, जिसका नाम क्या होता है? मैट्रिक्स होता है। एग्जाम के दृष्टिकोण से देखिए, इसका खोज किसने किया? अल्टमैन ने किया। नामांकन किसने किया है? बेंडा ने किया है। और यहाँ पर कौन सा श्वसन होता है माइटोकॉन्ड्रिया में? ऑक्सी श्वसन होता है। कौन सा साइकिल चलता है? क्रेब्स साइकिल चलता है। क्रेब्स साइकिल में क्या होता है? 38 एटीपी ग्लूकोज में टूटता है और ये ग्लूकोज फिर ऊर्जा में बदलता है। ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर एक लिक्विड पाया जाता है जिसका नाम क्या है? मैट्रिक्स है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए हमारा दूसरा है गोल्जी काय। गोल्जी काय के बारे में पढ़ना है। इसको जो हम जी से डिनोट करते हैं। देखिए माइटोकॉन्ड्रिया हम पढ़ ही लिए कोशिका में, ये दूसरा हमारा क्या है? गोल्जी काय है। देखिए गोल्जी काय का मुख्य काम क्या होता है? परिवहन करना है। ये किसका परिवहन करता है? तो यह ऊर्जा का परिवहन करता है। इसका मुख्य काम क्या है? ऊर्जा का परिवहन करना, ऊर्जा का परिवहन करना। देखिए ऊर्जा का परिवहन होता क्या है कि आप लोग पढ़े हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया में ऊर्जा का निर्माण हुआ है और वहाँ से माइटोकॉन्ड्रिया से जो ऊर्जा के निर्माण हुआ है ये क्या करता है गोल्जी बॉडी? सबसे पहले जो माइटोकॉन्ड्रिया में ऊर्जा बना है उसको ये हमारे ब्रेन तक पहुंचाता है। ये हमारे ब्रेन तक पहुंचाता है सबसे पहले। यदि हमारे ब्रेन को ऊर्जा की कमी हो जाता है तब हमको देखते हैं अधिकतर नींद आने लगता है। जब हम देखते हैं कि नींद आने लगता है, जब ऊर्जा की कमी आता है ना मनुष्य के शरीर में ना, तब नींद आता है। और जब देखते हैं कि जब फिर हम नींद जब सो जाते हैं, सो के उठते हैं तो थोड़ा फ्रेश मिजाज लगता है कि हाँ एनर्जी एनर्जेटिक लगते रहते। क्यों? जब उस वक्त हम जब सो जाते हैं ना तो हमारा ऊर्जा का जो है वहाँ पर थोड़ा बचत हो जाता है। तो ऊर्जा को फिर मेंटेन करने के लिए इसलिए जो ब्रेन जो है फिर सो जाता है। कहता है कि वो हमको ऊर्जा मिल ही नहीं रहा है, इसलिए ब्रेन सो जाता है।
तो ध्यान दीजिएगा, गोल्जी बॉडी का मुख्य काम क्या है? ऊर्जा का परिवहन करना। इसका मेन काम ही है ऊर्जा का परिवहन करना। तीसरा हमारा है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इसका मुख्य काम क्या है? कोशिका के अंदर जो है आंतरिक सपोर्ट देना, अर्थात कंकाल की भांति कोशिका में यह कार्य करता है। इसका जब हम फिगर देखेंगे तो कोशिका में हमको कुछ इस प्रकार से हमको ये फिगर इसका देखने को मिलता है ई आर का। इसका मेन काम क्या हुआ? आंतरिक रूप से कोशिका को सपोर्ट करना, ठीक है। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो प्रकार का होता है। देखिए दो प्रकार का होता है, एक होता है स्मूथ, स्मूथ ईआर और एक होता है रफ, रफ। देखिए स्मूथ जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट एवं वसा का यहाँ पर क्या होता है? निर्माण होता है। कार्बोहाइड्रेट एवं वसा का निर्माण स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में होता है। और रफ, यह जो रफ है, यहाँ पर राइबोसोम पाया जाता है, राइबोसोम पाया जाता है, राइबोसोम। राइबोसोम में क्या होता है? प्रोटीन का निर्माण होता है, प्रोटीन का निर्माण होता है राइबोसोम में ही प्रोटीन का निर्माण होता है। देखिए जब हम इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में देखेंगे, ये मान के चलिए यहाँ से क्या हुआ, रफ वाला भाग हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया मेरा रफ वाला भाग, और इधर ये हमारा हो गया चिकना स्मॉल वाला भाग, जो चिकना प्लेन हो गया, स्मूथ वाला भाग हो गया, ठीक है, स्मॉल सॉरी गलत बोला गया, स्मूथ वाला भाग, ठीक है। देखिए यहाँ जो रफ वाला भाग है, यहाँ क्या होगा, राइबोसोम पाया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर ये जो चिकना भाग है, यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट एवं वसा का निर्माण होगा। रफ वाला में क्या होगा, राइबोसोम, अर्थात वहाँ पर प्रोटीन का निर्माण हो रहा है, ठीक है। जबकि चिकना ये जो है स्मूथ सरफेस है, वहाँ पर कार्बोहाइड्रेट एवं वसा का निर्माण होता है। देखिए राइबोसोम भी ये दो प्रकार के होता है, एक होता है सेवेंटी एस और दूसरा होता है eighty S, eighty S sorry seventy S और एट्टी एस। देखिए सेवेंटी एस जो होता है छोटी जीव सब में होता है, जिसको हम नंगी आंखों से देख नहीं सकते हैं, और ये एट्टी एस जो इसमें पाया जाता है बड़ी जीवों में पाया जाता है, जिसको हम नंगी आंखों से हम लोग देख सकते हैं, ठीक है। देखिए अब बात आता है वसा एवं कार्बोहाइड्रेट।
तो देखिए वसा एवं कार्बोहाइड्रेट के बारे में थोड़ा जान लीजिए। वसा के कारण ही हमारे शरीर का जो होता है स्किन ये होता है ना, ये टाइट रहता है। यदि जवानी अवस्था में शरीर में जो होता है वसा पाया जाता है, इसलिए स्किन जो होता है ना टाइट रहता है। जब बुढ़ापा आता है तो मानव के शरीर में जो होता है वसा खत्म हो जाता है, इसीलिए देखते हैं स्किन सब जो है झुलस जाते रहता है। और लड़कियों में बात करते हैं, महिलाओं में अधिक पुरुषों की तुलना में अधिक वसा पाया जाता है, इसलिए जो है लड़की जो है ना अधिक सुंदर दिखना पड़ता है। ये सुंदरता जो होता है ना सब वसा का ही कारण है। जिसके शरीर के नीचे जितना वसा है वह जो है इतना सुंदर दिखेगा। और कोई जो मोटा भी होता है तो वह वसा के कारण ही मोटा होता है, फैट जो होता है। और देखिए मोटा होना भी फैट के वजह से ही होता है। पुरुष में जो होता है महिला के अपेक्षा में कम वसा पाया जाता है, इसलिए जो होता है पुरुष कम पतला रहता है, जबकि महिला से देखते हैं ना खूब मोटी मोटी रहेगी। हाँ, और एक बात और ध्यान है बता देते हैं आपको कि यदि मान लीजिए जैसे जितना हम मोटा है, ठीक है, हमारे ही इतना मोटा कोई यदि कोई महिला आ जाए तो ये दोनों का वेट कराया जाएगा ना, तो पुरुष का वेट ज़्यादा होता है और महिला का वेट कम होगा। इसके वजह ये है कि महिलाओं के शरीर में फैट ज़्यादा पाया जाता है, फैट की वजह से उसका शरीर जो होता है ना फूला हुआ रहता है, जबकि पुरुषों का शरीर में जो होता है महिलाओं की तुलना में फैट कम पाया जाता है। इतना आप समझे ना, आप ये सुंदरता से दिख रहा है किसके वजह से, वसा के वजह से है। अब ये सुंदर दिख रही हो लड़की सब, जो तुम्हारे वसा है, जैसे जैसे उम्र बीतेगा ना वसा खत्म हो जाएगा, चेहरा पूरा झुर्री आ जाएगा, बुढ़ा ऐसे हो जाओगे सबको। तो किसके वजह से होता है ये, वसा के वजह से हो रहा है। देखिए राइबोसोम कोशिका के सबसे छोटी इकाई होता है राइबोसोम, और वहीं पर ही प्रोटीन का निर्माण होता है। तो प्रोटीन का फैक्ट्री जो है राइबोसोम को कहा जाता है। एग्जाम में यह प्रश्न पूछ देते रहता है कि प्रोटीन का फैक्ट्री किसको कहा जाता है, तो यह राइबोसोम को कहा जाता है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, राइबोसोम कहाँ पाया जाएगा ईआर में, तो जहाँ पर क्या होगा, रफ सरफेस पाया जाएगा वहाँ पर राइबोसोम होगा, और जहाँ पर स्मूथ सरफेस होगा ईआर में वहाँ पर क्या निर्माण होगा, वसा और फैट का निर्माण होगा। ईआर का मुख्य काम कोशिका को आंतरिक रूप से सपोर्ट देना, अर्थात कंकाल की भांति कोशिका का कार्य करना, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का मुख्य कार्य है। आगा हमारा है सेंट्रोसोम, जिसको हिंदी में हम लोग तारक काई कहते हैं। सेंट्रोसोम का मुख्य काम होता है कोशिका विभाजन करने का काम रहता है। इसका खोज बोबेरी ने किया है।
बोबेरी ने इसका खोज किया है। आप लोग नोट्स बनाते रहिएगा, पेन लिखते रहिएगा जो हमने बोल रहे हैं। बोबेरी ने जो है सेंट्रोसोम की खोज किया है। सेंट्रोसोम का मुख्य काम क्या है? कोशिका विभाजन का काम करना रहता है। देखिए सबसे फास्ट जब बात करते हैं कोशिका विभाजन, तो आपको हम पहले ही बता चुके हैं कि हमारे शरीर के जो है यकृत यानी लीवर में जो होता है सबसे जो है फास्ट कोशिका विभाजन का काम होता है। फास्ट कोशिका विभाजन का काम हमारे शरीर के जो है लीवर में होता है। और ये हमारा ब्रेन, ब्रेन में कोशिका विभाजन का काम नहीं होता है, क्योंकि हमारे ब्रेन में जो होता है, मानव शरीर के जो ब्रेन में कोशिका विभाजन के लिए यह जो सेंट्रोसोम जो ज़रूरत होता है यह नहीं पाया जाता है। इसीलिए जब ब्रेन का कोशिका एक बार में डिस्टर्ब यानी ख़त्म हो जाता है तो फिर दोबारा नहीं बन पाता है। यह सिर्फ जीव जंतु कोशिका में ही सेंट्रोसोम पाया जाता है। सेंट्रोसोम की अनियमितता के कारण ही कैंसर का रूप ले लेता है। जैसे ध्यान दीजिए, मान के चलिए कि हमारे शरीर के किसी अंग में मान लीजिए इतना कटा है, ठीक है, और क्या हुआ, सेंट्रोसोम का काम है कोशिका विभाजन करना, विभाजन करके करके इतना ही बनाना था, परंतु क्या कर दिया, यह ज़्यादा बना लिया। मान चलिए बाहर का पार्ट है तो हम क्या किए, ठीक है इसको काट के हटा देंगे, परंतु जब ये हमारा भीतर का पार्ट में कहीं पर हो जाता है तो उसे क्या हो जाता है, कैंसर का रूप ले लेता है। तो सेंट्रोसोम के पगलानेपन से ही क्या होता है, कैंसर का रूप ले लेता है। तो सेंट्रोसोम के ही वजह से कभी कभी देखते होइएगा किसी किसी मनुष्य में जो होता है पांच उंगली के जगह छः उंगली हो जाते रहते हैं। तो क्या हो वहाँ पर सेंट्रोसोम सही से काम नहीं किया है, अर्थात सेंट्रोसोम पगला गया है कोशिका विभाजन में, तो उसी वजह से पाँच के बदला में छः उंगली हो जाता है। तो कैंसर होने का मुख्य वजह क्या है, सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम के वजह से ही कैंसर हो जाता है। तो आज के वीडियो में इतना ही। चलिए इससे पहले हम क्या पढ़े इसके बारे में थोड़ा हम रिवीजन कर लेते हैं। हम पढ़ रहे हैं कोशिका, कोशिका की खोज किसने किया है, तो रॉबर्ट हुक ने किया है। यह मृत कोशिका की खोज किया है रॉबर्ट हुक, यानी हुक से कोशिका निकाला, मर गया मृत कोशिका। ल्यूवेनहॉक ने जो है जीवित कोशिका की खोज किया है। सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका, सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा की कोशिका होता है। अब जब मानव शरीर की बात करते हैं तो सबसे छोटी कोशिका स्पर्म यानी शुक्राणु की कोशिका, यह पुरुषों में पाया जाता है। सबसे बड़ी कोशिका तो यह अंडाणु की कोशिका जो महिलाओं में पाया जाता है। सबसे लंबी कोशिका की बात करते हैं तो यह ब्रेन न्यूरॉन की कोशिका सबसे लंबी कोशिका होता है। इसकी लंबाई लगभग में एक मीटर होता है।
और इसके बाद हम पढ़े हैं कोशिका विभाजन। तो सबसे ज़्यादा कोशिका विभाजन जो होता है पुनर्निर्माण होता है, लीवर में होता है और ब्रेन में नहीं होता है। फिर हम पढ़े हैं माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया का कोशिका का पावर हाउस कहते हैं। यहाँ पर क्रेब्स साइकिल चलता है। माइटोकॉन्ड्रिया के आंतरिक भाग को हम क्या नाम दिए हैं, क्रिस्टी नाम दिए हैं। यहाँ पर ऑक्सीशोषण होता है, ठीक। एटीपी ग्लूकोज में टूटता है और ग्लूकोज से फिर क्या बनता है, ऊर्जा हमको निर्माण होता है। इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहते हैं। फिर हम पढ़े हैं गोल्जी बॉडी। गोल्जी बॉडी का मुख्य काम क्या है, कोशिका का जो कोशिका में जो ऊर्जा बना है उसका परिवहन करना, ब्रेन तक पहुंचाना। हमको जो नींद क्यों आ जाता है, ऊर्जा की कमी की वजह से ब्रेन जो है सोने लगता है। फिर हम पढ़े हैं इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पढ़े हैं ई आर। ई आर का मुख्य काम क्या है, कोशिका के अंदर जो है सपोर्ट करना, कंकाल की भांति कार्य करता है। यह दो प्रकार का होता है, रफ और स्मूथ। रफ वाले भाग पर राइबोसोम पाया जाता है, राइबोसोम प्रोटीन का निर्माण करता है, प्रोटीन का फैक्ट्री राइबोसोम का कहा जाता है। राइबोसोम दो तरह के प्रोटीन बनाता है, एक सेवेंटी एस और एट्टी एस। और देखिए जहाँ पर स्मॉल रहता है ई आर, वहाँ पर क्या हुआ है, कार्बोहाइड्रेट और वसा का निर्माण होता है। वसा के ही वजह से ये हमारा स्किन जो होता है टाइट रहता है। बुढ़ापे में वसा खत्म हो जाता है, इसलिए चेहरा पर झुर्रियाँ आ जाता है। महिला जो, जो मोटी होती है वसा के वजह से ही मोटी होती है। जो ठंडा नहीं लगने का वजह यही है कि महिलाओं में ज़्यादा वसा पाया जाता है। फिर इसके बाद हम पढ़े हैं अभी ये सेंट्रोसोम। तो सेंट्रोसोम जान लीजिए इसका मुख्य काम क्या है, कोशिका विभाजन काम करना रहता है। तो चलिए फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।